नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं सबसे पहले आपको यही बताना चाहूँगा, जितने भी सहारा के निवेशक हैं उनके लिए अच्छे दिन जो है दोस्तों वो आ चुके हैं, क्योंकि आज से amit shah ने जो सहारा का रिफंड पोर्टल है उसकी शुरुआत कर दी है। आपने sahara india में या सहारा कंपनी में इन्वेस्टमेंट किया था या किया है तो ऐसे में दोस्तों आज से आप आवेदन कर सकते हैं। आपका जो पैसा है वो लगभग 30 से 40 दिन के अंदर आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर हो जाएगा। यहाँ पर आप देख लें दोस्तों, ये पोर्टल है जो कि मैंने आपको दिखाया है, पूरी डिटेल आज की इस वीडियो में आपको मिल जाएगी। इसके साथ साथ दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हो, ये आपको पोर्टल देखने को मिलेगा जो कि इस तरीके से है। इस पोर्टल को आप दो तरीके से एक्सेस कर सकते हैं, नंबर एक आप हिंदी में और नंबर दो दोस्तों इंग्लिश, दोनों तरह से आप इस पोर्टल को देख सकते हैं। सबसे पहले आपको अपना आधार नंबर डालना है, उसके साथ साथ मोबाइल नंबर डालना है और उसके बाद दोस्तों आप जो है यहाँ पर ओटीपी के लिए अप्लाई करेंगे। पर इस पोर्टल पर आने के बाद अगर आप ऐसे ही बिना तैयारी के इस पोर्टल पर आ रहे हैं और यहाँ पर आने के बाद आवेदन कर रहे हैं तो हो सकता है आप बहुत बड़ी गलती कर दें और ऐसे में जो भी आपका पैसा है, फिर चाहे एक हज़ार, एक लाख, दो लाख, जितना भी पैसा है वो पैसा आपको नहीं मिल पाएगा। क्योंकि यही गलती दोस्तों अब से लगभग पाँच सात साल पहले पीसीएल के निवेशकों ने की थी, जिन्हें पूरी जानकारी नहीं थी, उन्होंने अपने डॉक्यूमेंट जमा कर दिए और आज भी उनका पैसा नहीं मिल पाया है। उनका पैसा जो है दोस्तों कहीं ना कहीं रुक गया है, बर्बाद हो चुका है। तो सबसे पहले आप इस वीडियो को जरूर देख लें, क्योंकि इस वीडियो को देखने के बाद आपको ये आइडिया लग जाएगा कि इस पोर्टल पर जाकर जो है आप कैसे आवेदन करेंगे। इस पोर्टल का जो लिंक है दोस्तों वो भी मैं आज आपको बताने वाला हूं। लिंक कहाँ मिलेगा, कैसे आप अप्लाई करेंगे, सब कुछ यहाँ पर देख लें। पर सहारा का जो पैसा है वो कितना मिलेगा, कैसे मिलेगा, सबसे पहले वो देख लें। यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों amit shah जी ने जो है ट्विटर के माध्यम से जानकारी दी सुबह, और लगभग 11 बजे के आसपास दोस्तों पोर्टल को लॉन्च किया गया है। सभी न्यूज में जो है आपको ये जानकारी देखने को मिल जाएगी और इस पोर्टल की भी जानकारी देखने को मिलेगी। तो ये सारे के सारे जो न्यूज हमें दोस्तों ये जानकारी दे रहे हैं कि आप जो है जो है रिफंड पोर्टल पर जाकर सहारा का रिफंड ले सकते हैं। उससे पहले आप देख लें दोस्तों, लगभग एक करोड़ सात लाख निवेशक हैं सहारा के, जिनका चार हजार करोड़ से ज्यादा है, यानी कि लगभग पांच हजार करोड़ रुपए जो है दोस्तों ये जो है मिलने वाले हैं। ऐसे में मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, आप जब इस पोर्टल पर जाकर अपने डॉक्यूमेंट को अप्लाई कर देंगे, सब कुछ कर देंगे, तो ऐसा नहीं है कि किसी का दो, दस हजार, बीस हजार, पचास हजार रुपये जमा है तो वो पूरा मिल जाएगा, नहीं। यहाँ पर दोस्तों सरकार की तरफ से बताया गया है कि यहाँ पर आपके पैसे मिलने के लिए अलग-अलग दोस्तों स्टेज बनाई गई हैं, यानी कि स्टेज के हिसाब से मिलेगा। जो पहला स्टेज होगा, पहली दृष्टि होगी, उसमें सिर्फ और सिर्फ आपको दस हजार रुपये मिलेंगे। मानकर चलें कि सहारा में आपने पचास हजार रुपये जमा किया था, आपके पचास हजार हैं, आपने आवेदन कर दिया तो आपको शुरू में कितने मिलेंगे दोस्तों, दस हजार रुपये ही मिलेंगे। उसके बाद सेकंड ऑप्शन पर फिर आपको जो है दस हजार या बीस हजार मिल सकते हैं, फिर तीस या चालीस हजार मिल सकते हैं। तो शुरुआत जो होने वाली है वो दस हजार से होगी, दस हजार रुपये जो है शुरू में मिलेंगे। अब ऐसा भी हो सकता है कि आप आवेदन कर दें और जिन लोगों ने दस हजार रुपये जमा किए हैं सबसे पहले उनको दस हजार मिले, उसके बाद सेकंड फेज में जो है दिन के बीस हजार रुपये हैं बीस हजार मिले, फिर किसी का तीस हजार जमा है तो तीस हजार मिले, इस तरीके से भी हो सकता है। तो स्टार्टिंग में दस हजार रुपये तक का जो रिफंड है दोस्तों वो किया जाएगा। इसके साथ साथ दोस्तों यहाँ पर आप देख लें सहारा के जो निवेशक हैं वो सी आर सी एस यहाँ पर जाएंगे और पोर्टल को पर जाकर दोस्तों आवेदन करेंगे। इसके साथ साथ यहाँ पर देख लें दोस्तों आपको कौन कौन सी अनिवार्य बातें हैं, जरूरी शर्तें हैं जो देखनी पड़ेंगी। CRC sahara refund portal पर रजिस्ट्रेशन करना होगा। एक्टिव मोबाइल नंबर आधार से लिंक होना चाहिए, आपका जो मोबाइल नंबर है आपके आधार कार्ड से लिंक होना चाहिए। बैंक खाते से आधार पैन कार्ड जो है लिंक होना चाहिए। यानी कि दो बात जो कि मैंने आपको बताई, आधार कार्ड और पैन कार्ड जो है दोनों लिंक होने चाहिए। और इसके साथ साथ आपका जो बैंक है वहां पर भी आपका आधार कार्ड और मोबाइल नंबर लिंक होने चाहिए, तभी आप पैसा निकाल पाएंगे। इसके साथ साथ आपको जो है जैसे आप रजिस्ट्रेशन कर देंगे आपको एक ऑफलाइन फॉर्म मिलेगा। अब यहाँ पर आपको जो है ऑफलाइन फॉर्म को डाउनलोड करना है। उसके बाद फॉर्म को दोस्तों आप भरेंगे और भरने के बाद उसको स्कैन करके फिर से दोस्तों पोर्टल पर जाकर जो है अपलोड करना है। यहाँ पर आप देख लें। उसके बाद क्या होने वाला है दोस्तों, 45 दिन के अंदर आपके खाते में पैसे आ जाएंगे। पर ये ऐसा नहीं है कि 45 दिन के अंदर खाते में पैसे ऐसे ही आने हैं, वो कैसे आएंगे वो भी सुनिएगा। पोर्टल के जरिए छोटे निवेशकों को जो है जल्दी लाभ मिलेगा और जो बड़े निवेशक हैं उनको बाद में पैसा मिलेगा। करीब 2.5 करोड़ लोगों को अपना पैसा यहां पर वापस मिल सकता है। इसके साथ साथ देखिए यहां पर आप देखिए बहुत जरूरी इंपॉर्टेंट मैं आपको जानकारी दे रहा हूं। चार कोऑपरेटिव सोसाइटी हैं जिसमें सहारा के जितनी भी कंपनी थी सारी की सारी कंपनियों को इन चार कोऑपरेटिव सोसाइटी में मर्ज किया गया था। ऐसे में शुरू की जो तीन सोसाइटी है दोस्तों यहां पर देखें ऊपर बताई गई तीन सोसाइटी के किसी भी जमाकर्ता का पैसा 22 मार्च 2022 से पहले, समझ रहे हो, 22 मार्च 2022 से पहले अगर आपने पैसा जमा किया है इन तीन सोसाइटी में तो उनको मिल जाएगा। पर 22 मार्च 2022 के बाद अगर किसी ने पैसा जमा किया है उसको पैसा नहीं मिलेगा। कौन कौन सी है? Sahara credit cooperative society limited Lucknow, Saharian universal multipurpose society limited Bhopal, Hamara India credit cooperative society limited Kolkata. तो इन तीनों का पैसा जो मिलने वाला है वो 22 मार्च 2022 से पहले जिन्होंने जमा किया उनको मिलेगा। अब लास्ट वाला क्या है, starts multipurpose cooperative society limited Hyderabad. इसका क्या है, start multipurpose cooperative society limited यानी कि हैदराबाद के जो निवेशक हैं 29 मार्च 2023 से पहले निवेशकों के आवेदन कर सकते हैं। यानी कि अगर आपने 29 मार्च 2023 तक पैसा इसमें जमा किया है तब भी आपका पैसा जो है चौथे वाले में मिल जाएगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट जानकारी है जो मैं आपको दे रहा हूं दोस्तों, आप इसको एक बार जो है पॉज करके भी वीडियो को देख सकते हैं। चलिए अब आगे का बताता हूं। यहां पर आप आएंगे, जमाकर्ता के पास कौन कौन सी डिटेल होनी चाहिए वो सबसे पहले यहां पर देख लें। सदस्यता संख्या, यानी कि आपने अगर सहारा के आप निवेशक हैं तो आपके पास सदस्यता यानी कि रजिस्ट्रेशन नंबर होगा वो होना जरूरी है।
जमा खाता संख्या होना चाहिए, कोई भी बॉन्ड वगैरह है वो आपके पास होना चाहिए, या आधार से जुड़ा एक मोबाइल नंबर आपके पास होना चाहिए, जमा प्रमाण पत्र या पासबुक आपके पास होनी चाहिए, पैन कार्ड आपका होना चाहिए। अगर आपने सहारा में पैसा जमा किया है और वो राशि आपकी पचास हजार से ज़्यादा है तो आपको पैन कार्ड लगाना बहुत जरूरी है। पचास हजार से कम रकम है तो आप पैन कार्ड को छोड़ भी सकते हैं। कार्ड और मोबाइल नंबर और बैंक अकाउंट नंबर ये आपस में लिंक नहीं है तब भी आपको पैसा नहीं मिल पाएगा। ये सरकार ने पहले ही बता दिया था कि अपने आधार कार्ड को और पैन कार्ड को दोस्तों इनको भी लिंक कर लो, साथ ही साथ जो आपका बैंक खाता है उसको भी आधार और पैन से लिंक करा दो, तभी आप जो है सहारा का पैसा ले पाओगे। यहाँ पर आप देखें दोस्तों, आप इस पोर्टल पर जाकर पोर्टल पर जाकर आपको अप्लाई कैसे करना है। पोर्टल पर होम पेज में आपको जो है रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई करना है। आधार नंबर और इससे जुड़ा मोबाइल नंबर आपको डालना होगा। सेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे, ओटीपी आने के बाद आप जो है उसको दर्ज करेंगे, आपको ऑप्शन मिलेगा। रजिस्ट्रेशन पूरा होने पर जमाकर्ता लॉगिन करेंगे। उसके बाद दोस्तों नियम और शर्तों को पढ़कर आपको यस पर क्लिक करना है। आपकी पूरी डिटेल जो है जैसे बैंक का नाम वगैरह, जन्मतिथि वगैरह, ये सब कुछ देखने को मिल जाएगी, वहां पर आपको फिलअप करना है। जमा प्रमाण पत्र की प्रति साथ दावा अनुरोध फार्म भरना पड़ेगा। इसके साथ साथ सोसाइटी का नाम, सदस्यता नंबर, जमा राशि, कितनी जमा राशि है वो बताना पड़ेगा। कोई लोन लिया है या पार्शियल पेमेंट मिला है तो यहां पर बताना पड़ेगा। और मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, यही ऑप्शन दोस्तों पीईसीएल इंडिया लिमिटेड वालों को मिला था, जहां पर लैंड अलॉटमेंट का ऑप्शन था। तो आपकी जानकारी के लिए इतना बताना चाहूंगा दोस्तों, अगर आपने कोई लोन लिया है या पार्शियल पेमेंट आपको पहले हुई है, यहां पर आप हर हालत में नो पर ही क्लिक करेंगे। अगर आपने यहां पर यस पर क्लिक कर दिया तो सहारा के जो निवेशक है वो पैसा नहीं निकाल पाएंगे, उनका पैसा मारा जाएगा। तो ऐसे में इस ऑप्शन पर दोस्तों आपको नो ही करना है, यस गलती से भी मत कर दीजिएगा। वहीं पचास हजार से ज्यादा है तो पैन कार्ड की डिटेल देनी पड़ेगी और एक बार दावा कर सकेंगे सभी डिपॉजिटर डिटेल्स। एक बार ही आपको जो है यहाँ पर मौका मिलने वाला है सहारा के निवेशकों को। ऐसा नहीं है कि आज आपने गलती से जो है फार्म भर दिया, सही से डिटेल नहीं फिल कर पाए, फिर आपको मौका मिलेगा, ऐसा नहीं है। एक बार सबमिट हो गया, लोग लोग जो है वहां पर आपकी प्रोफाइल कंप्लीट हो जाएगी और फिर अगर आपकी कोई त्रुटि है, मिस्टेक है दोस्तों, तो दोबारा आप नहीं कर पाएंगे। डिपेंड करता है सरकार के ऊपर कि कब वो आपको एडिट का ऑप्शन देगा। ऐसे में एक बार में ही सारे के सारे डॉक्यूमेंट कंप्लीट रखें अपने पास, उसके बाद ही आप जो है यहाँ पर आवेदन करें। वेरीफाई वेरिफिकेशन के बाद आप दावे का जो फार्म है दोस्तों उसको डाउनलोड करेंगे, इस पर अपनी नई फोटो चिपकाएंगे और साइन कर देंगे, यानी कि फार्म पर दोस्तों फोटो वगैरह चिपकानी है, अपने हस्ताक्षर करने हैं। इस दावे का फॉर्म को अपलोड करके जमा करेंगे, पूरा फार्म जमा करना है, उसके बाद अपलोड करेंगे। दावा सफलतापूर्वक प्रस्तुत करने पर रजिस्ट्रेशन मोबाइल नंबर पर मैसेज आएगा। जैसे ही रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा, आपके जो मोबाइल नंबर है उस पर एक मैसेज आ जाएगा। अब इन दावों को सहारा सोसाइटी जो है तीस दिन के अंदर वेरीफाई करेगी। अब ये जो यहाँ पर है जो कि डॉक्यूमेंट जमा करोगे, ये भी सहारा की जो सोसाइटी है, ये डॉक्यूमेंट आपके सहारा सोसाइटी के पास जाएगा। वो वहां पर वेरीफाई करेंगे कि आपको पैसा मिला है या नहीं मिला है। अगर मिला होगा तो वो बताएंगे और नहीं मिला है तो यहाँ पर आपका जो है पास कर दिया जाएगा, पूरा पैसा आपको मिलेगा।
फिर सरकारी अधिकारी अगले पंद्रह दिन में इस पर कार्रवाई करेंगे। यानी कि दोस्तों कहीं ना कहीं ये जो फार्म है सहारा सोसाइटी के पास ही जाने वाला है। उसके बाद फिर से सरकारी Website पर आएगा, सरकारी कर्मचारी इसको देखेंगे, उसके बाद वहां से पास होने के बाद पैंतालीस दिन के बाद आपका पैसा मिल जाएगा। दावा अप्रूवल होने पर राशि सीधे आपके बैंक अकाउंट, बैंक आधार से जुड़ा जो आपका बैंक खाता है उस पर ट्रांसफर हो जाएगी, उसका मैसेज भी आपको मिल जाएगा। तो ये है। अब मैं आपको दिखाने वाला हूं दोस्तों पोर्टल कैसा है और कैसे आपको काम करना है। चलिए दोस्तों यहाँ पर मैं पोर्टल दिखाता हूं। यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों ये पोर्टल है, यहाँ पर आपको दो तरीके से मिलेगा। एक तो ये हिंदी में हो रखा है, सबसे पहले आप यहाँ पर अपना आधार नंबर डालेंगे, उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे आधार से जुड़ा मोबाइल नंबर डालना है। आधार नंबर भी आपके लास्ट के चार डिजिट डालने हैं, ऐसा नहीं शुरू का आधार नंबर पूरा भर दिया, लास्ट के जो चार नंबर आधार कार्ड के वो ही यहाँ पर डालने हैं और मोबाइल नंबर यहाँ पर पूरा डालना है। ओटीपी पर क्लिक करेंगे, आपके पास ओटीपी आएगा, उसके बाद आप नेक्स्ट क्लिक करेंगे। अगर आपको लगता है ये हिंदी में हो रखा है तो यहाँ पर आप जो है इसको इंग्लिश में भी कर सकते हैं और हिंदी में भी कर सकते हैं, दोनों तरीके से आप जो है इसको एक्सेस कर पाएंगे। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट्स बॉक्स में इस पोर्टल का जो है आपको लिंक दे रहा हूं, वहां पर क्लिक करके दोस्तों आप इस पोर्टल पर चले जाएं जो कि CRCS sahara refund portal है और अपने आवेदन को कंप्लीट कर लें। सही से कंप्लीट करें ताकि आपका जो पैसा है दोस्तों वो पैंतालीस दिन के अंदर आपके बैंक खाते में आ सके। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, साथ ही साथ अपने दोस्तों को, आपके पास जो भी व्हाट्सएप ग्रुप है, व्हाट्सएप है या कहीं पर भी आपके दोस्त हैं, उनको भी इस वीडियो को शेयर जरूर करें ताकि वो भी जागरूक हो सकें और सहारा में किसी का पैसा है तो वो उनको वापस मिल सके। धन्यवाद।